हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका learning with Gautam YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं class 12th music के यानी कि संगीत के मोस्ट वीवीआई 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर को, जो कि आपके आने वाले परीक्षा के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है। तो आप लोग वीडियो को अच्छे से ध्यानपूर्वक और लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन है हमारा, ठाट के कितने प्रकार होते हैं? तो ठाट जो होता है ये दस प्रकार का होता है, यानी कि ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राग अल्हिया बिलावल का गायन समय क्या है, यानी कि राग अल्हिया बिलावल को कब गाया जाता है? तो प्रातः काल में, सुबह में ही गाया जाता है राग अल्हिया बिलावल को, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। राग अल्हिया बिलावल का जो गायन समय वह है प्रातः काल का। अगला क्वेश्चन है हमारा, राग बिहाग की जाति क्या होती है? राग बिहाग जो होता है किस जाति का होता है? तो राग बिहाग जो होता है ये औंडव संपूर्ण जाति का होता है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन वर्ण के भेद नहीं है? वर्ण के भेद आपको बताना है कि चार ऑप्शन में से कौन नहीं है। तो देखिए आरोही, अवरोही और संचारी, ये तीनों जो है ये वर्ण के भेद है, लेकिन अस्थायी जो है ये वर्ण के तो भेद नहीं होते हैं, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा। अस्थायी जो है ये वर्ण के भेद नहीं है, और तीनों को याद रखिएगा, आरोही, अवरोही और संचारी जो होते हैं ये वर्ण के भेद होते हैं। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसे शुद्ध तान माना गया? शुद्ध तान जो है किसे माना गया? तो सपाट तान जो होता है इसको शुद्ध तान माना गया, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन बांसुरी वादक नहीं है? बांसुरी वादक कौन नहीं है? तो पन्नालाल घोष बांसुरी वादक है, यानी कि बांसुरी बजाते थे। हरिप्रसाद चौरसिया भी बांसुरी बजाते थे, रूपक कुलकर्णी भी बांसुरी बजाते थे, लेकिन गोपाल मिश्रा तो बांसुरी नहीं बजाते थे, इसलिए ऑप्शन डी हो जाएगा। निम्न में से कौन बांसुरी वादक नहीं है? तो गोपाल मिश्रा जो है बांसुरी वादक नहीं है, ऑप्शन डी हो जाएगा। देखिए इससे पिछले वीडियो में आप लोगों को वाद्य और उनसे संबंधित जो भी वादक है उससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जो कि आपके आने वाले एग्जाम परीक्षा के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है, सभी प्रश्नों को आप लोगों को ऑलरेडी पिछले वीडियो में करवा चुके हैं। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप लोग चाहें तो चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर के उस वीडियो को देख सकते हैं, जिसमें कि वाद्य यंत्र और उनसे संबंधित उनके जो भी वादक है सब क्वेश्चन आप लोगों को करवा चुके हैं। ठीक है, बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पंडित कृष्ण राव थे एक। तो पंडित कृष्ण राव जो थे क्या थे? तो पंडित कृष्ण राव जो थे गायक थे, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, सरोदवाद को किस वर्ग में रखा जाता है? तो सरोदवाद जो होता है इसको तत्व वर्ग में रखा जाता है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राग भीम पलासी की उत्पत्ति किस ठाट से हुई है? तो राग भीम पलासी की जो उत्पत्ति है ये कॉफी ठाट से हुई है, और यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बांसुरी किस चीज़ की बनी होती है? सभी बच्चे को पता होगा बांसुरी जो होती है बांस की बनी होती है, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राग कमोद किस ठाट से उत्पन्न होता है? राग कमोद जो होता है ये किस ठाट से उत्पन्न होता है? तो राग कमोद कल्याण ठाट से उत्पन्न होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ताल में कितनी जातियां होती हैं? ताल जो होता है इसमें पांच जातियां होती हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस्ताद बड़े गुलाम अली का जन्म कहाँ हुआ था? उस्ताद बड़े गुलाम अली जो है इनका जन्म हुआ था लाहौर में, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विस्तृत विकृत स्वर में कितने प्रकार के होते हैं? विकृत स्वर जो होते हैं कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं विकृत स्वर, ऑप्शन ए हो जाएगा। इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चन लिए सभी क्वेश्चन आपके आने वाली परीक्षा के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की ओर।
और अगला क्वेश्चन हमारा, धमार ताल कितनी मात्राओं का होता है? तो धमार ताल जो होता है ये चौदह मात्राओं का होता है, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि गीत गोविंद के रचयिता कौन है, या फिर आपसे पूछा जाएगा कि गीत गोविंद के लेखक कौन है, तो गीत गोविंद के रचयिता या लेखक कौन है? तो जयदेव जो है ये गीत गोविंद के रचयिता या लेखक है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, धार ताल में कितने विभाग होते हैं? धार ताल जो होता है इसमें कितने विभाग होते हैं? तो धार ताल में जो है छह विभाग होते हैं, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सप्तक के कितने प्रकार होते हैं? सप्तक जो होता है कितने प्रकार का होता है? तो सप्तक तीन ही प्रकार का होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग देश का ठाट क्या है? राग देश जो है इसका ठाट क्या है? तो राग देश का जो है खमाज ठाट का ये ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग केदार का समवादी स्वर क्या होता है? राग केदार जो होता है इसका समवादी स्वर क्या होता है? तो सा होता है राग केदार का समवादी स्वर, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चतुर्दंड प्रकाशिका किनकी लिखी हुई पुस्तक है? तो चतुर्दंड प्रकाशिका जो है ये किनकी लिखी हुई पुस्तक है? तो पंडित वेंकट मखी के द्वारा लिखा गया था चतुर्दंड प्रकाशिका पुस्तक। अच्छे तरीके से याद रखिएगा, जितना क्वेश्चन बता रहे हैं सभी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले परीक्षा के लिए। अगला क्वेश्चन हमारा कि राग असावारी का संवादी स्वर क्या होता है? तो राग असावारी जो होता है इसका संवादी स्वर जो होता है वो गौ होता है। क्या होता है? राग असावारी का संवादी स्वर जो होता है गौ होता है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि राग केदार का ठाट क्या होता है? राग केदार जो होता है ये कल्याण ठाट का होता है, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रूपक ताल में कितने विभाग होते हैं? रूपक ताल जो होता है इसमें तीन विभाग होते हैं। कितने विभाग होते हैं रूपक ताल में? तो ऑप्शन बी हो जाएगा, तीन विभाग होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ताल कहरवा में कितनी तालियां होती हैं? तो ताल कहरवा जो होता है उसमें एक ही ताली होती है, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राग भूपाली में कौन से दो स्वर नहीं लगते हैं? राग भूपाली जो होता है उसमें कौन से दो स्वर नहीं लगते हैं? तो मध्यम एवं निषाद स्वर जो होते हैं ये राग भूपाली में नहीं लगते हैं। गंधार एवं धैवत, ऋषभ एवं पंचम, मध्यम एवं पंचम, ये तीनों जो होते हैं ये राग भूपाली में लगते हैं, लेकिन ये मध्यम और निषाद दो स्वर जो होते हैं ये दो स्वर नहीं लगते हैं राग भूपाली में। और ये जितने भी होते हैं जैसे गंधार और धैवत, ऋषभ एवं पंचम, मध्यम एवं पंचम, जितने भी स्वर होते हैं ये राग भूपाली में लगाए जाते हैं। इस सबको भी आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राग में नहीं लगने वाले स्वर को कहते हैं। तो राग में नहीं लगने वाले स्वर को हम लोग वर्जित स्वर कहते हैं। और सेम क्वेश्चन आप लोगों से सब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि वर्जित स्वर किसे कहते हैं। तो राग में नहीं जो लगेगा स्वर उसे हम लोग क्या कहेंगे? वर्जित स्वर कहेंगे। इसी को आप लोग थोड़ा एक और लाइन बढ़ा के लिख सकते हैं। वो सब आप लोग को ऑलरेडी सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर में बता रखे हैं, समझ गए? सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर में आप लोग को इंपॉर्टेंट जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर है आपके आने वाली परीक्षा music के लिए, वो सब आप लोग को ऑलरेडी पिछले वीडियो में बता रखे हैं। उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप लोग चाहें तो उसको भी देख सकते हैं। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, राग भैरव का वादी स्वर क्या होता है? राग भैरव जो होता है इसका वादी स्वर क्या होता है? तो ध होता है राग भैरव का वादी स्वर, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि तीन ताल में कितनी ताली खाली है? तीन ताल जो होता है इसमें कितनी ताली खाली होती है? तो तीन ताल जो होता है इसमें तीन ताली होती है और एक खाली होती है। तीन ताल में तो ताली याद रखिएगा तीन होती है और खाली होता है एक। अब अगला क्वेश्चन है हमारा, राग भैरव का गायन समय क्या है? यानी कि राग भैरव को कब गाया जाता है? तो प्रातः काल के समय में राग भैरव को गाया जाता है, ऑप्शन ए हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, संगीत में कितने वर्ण होते हैं? तो संगीत जो होता है इसमें चार वर्ण होते हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, राग भैरव का ठाट क्या है? राग भैरव जो है किस ठाट से उत्पन्न हुआ है? तो भैरव ठाट से उत्पन्न हुआ है, याद रखिएगा भैरव का भैरव ही होता है, ठीक है ना, भैरव ठाट का याद रखिएगा भैरव ही होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, ताल एक ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? ताल एक ताल जो होता है उसमें कितनी मात्राएं होती है? तो बारह मात्राएं होती है ताल एक ताल में, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ताल दादरा में कितने विभाग होते हैं? ताल दादरा जो होता है इसमें कितने विभाग होते हैं? तो ताल दादरा में विभाग होते हैं दो, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ध्रुपद में किस ताल का प्रयोग किया जाता है? ध्रुपद जो होता है इसमें किस ताल का प्रयोग किया जाता है? तो चौताल का प्रयोग किया जाता है। ध्रुपद में यहाँ पर चौलाल लिखा गया, लेकिन यहाँ पर चौताल, ठीक है ना, ध्रुपद में चौताल का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तिलवारा ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? तो तिलवारा ताल जो होता है इसमें सोलह मात्राएं होती हैं। कितना होता है तिलवारा ताल में मात्रा? तो सोलह मात्राएं में होती है तिलवारा ताल में, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग देश का वादी स्वर क्या होता है? तो राग देश का वादी स्वर जो होता है वो रे होता है, यानी कि ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्वरों के उतरते क्रम को क्या कहते हैं? स्वर का जो उतरते क्रम होता है उसको क्या कहते हैं? तो अवरोह कहते हैं। और अगर आपसे एग्जाम पूछा जाएगा कि स्वरों के चढ़ते क्रम को क्या कहते हैं, तो स्वर स्वर के चढ़ते क्रम को हम लोग आरोह कहते हैं और उतरते क्रम को हम लोग अवरोह कहते हैं। दोनों को अच्छे से याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं हम, और अगला क्वेश्चन हमारा कि राग भीम पलासी का गायन समय क्या है? राग भीम पलासी को कब गाया जाता है? तो सायंकाल में, यानी कि संध्या काल में राग भीम पलासी को गायन समय, यानी कि इसको संध्या काल में गाया जाता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तानी संगीत पद्धति के लेखक कौन है? तो बी एन भातखंडे जो है हिंदुस्तानी संगीत पद्धति के लेखक हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झपताल में खाली किस मात्रा पर होता है? झपताल में खाली जो होता है इस छवें मात्रा पर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सिक्स मात्रा पर होता है, छठे मात्रा पर होता है झपताल में खाली, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तानसेन का असली नाम क्या था? तो तानसेन का असली नाम जो था वो तन्ना मिश्र था, ऑप्शन डी हो जाएगा। और आपसे पूछा जाएगा कि तानसेन जो जो थे वो किस राजा के दरबार में नवरत्नों में से एक थे? तो सबको पता होगा अकबर के दरबार में तानसेन रहते थे और उनके दरबार में नवरत्नों में से एक थे तानसेन, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 43 नंबर क्वेश्चन है, किस राग में ग नी कोमल और बाकी स्वर जो होते हैं वो शुद्ध लगते हैं? वो कौन सा राग है जिसमें कि ग और नी जो होते हैं वो कोमल लगते हैं और बाकी जितने भी स्वर होते हैं वो शुद्ध लगते हैं? किसमें? तो काफी राग में, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राग संध्या काल में गाया जाता है? कौन से राग को संध्या काल में गाया जाता है? तो बिहाग राग जो होता है, राग बिहाग जो होता है इसको संध्या काल में गाया जाता है, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। और भी कई सारे राग को संध्या काल में गाया जाता है, लेकिन इस ऑप्शन में से बताना था कि कौन से राग को संध्या काल में गाया जाता है, तो इस चारों ऑप्शन में से बिहाग राग जो होता है इसको संध्या काल में गाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, राग मड़वा किस ठाट का राग है? तो राग मड़वा जो है मड़वा ठाट का ही राग होता है। देखिए भैरव से भी याद रखिए कि भैरव जो होता है भैरव ठाट का ही राग होता है, मड़वा भी जो होता है मड़वा ठाट का ही राग होता है, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संगीत में कितने शुद्ध स्वर होते हैं? संगीत जो होता है इसमें सात शुद्ध स्वर होते हैं, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, उस्ताद अब्दुल करीम खां किस घराने से आते हैं? तो उस्ताद अब्दुल करीम खां जो है किराना घराने से आते हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कहरवा ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? कहरवा ताल जो होता है इसमें आठ मात्राएं होती हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किस ताल में बारह मात्राएं होती हैं? किस ताल में बारह मात्राएं होती हैं? तो एक ताल में बारह मात्राएं होती हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ख्याल गायन में कितने अंग है? ख्याल गायन जो है इसमें कितने अंग होते हैं? तो ख्याल गायन में दो अंग होते हैं, ऑप्शन उसका ए हो जाएगा। यहाँ तक कंप्लीट होता है हमारा पचास नंबर क्वेश्चन तक। अब बढ़ते हैं इक्यावन नंबर क्वेश्चन पे।
और 51 नंबर यानी कि इक्यावन नंबर क्वेश्चन हमारा, लय के कितने प्रकार होते हैं? लय जो होता है ये तीन प्रकार का होता है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। लय के कितने प्रकार होते हैं? तो तीन प्रकार होते हैं। अगला क्वेश्चन है, राग बिहाग का ठाट क्या है? राग बिहाग जो है इसका ठाट क्या है? तो बिलावल ठाट है, इसका ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। राग बिहाग का ठाट तो बिलावल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग केदार का वादी स्वर क्या होता है? तो राग केदार का जो वादी स्वर होता है वो मो होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। राग केदार का वादी स्वर मो होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, राग भैरवी का वादी स्वर क्या होता है? तो राग भैरवी का जो वादी स्वर है वो र होता है, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। याद रखिएगा, राग भैरवी जो है इसका वादी स्वर र होता है। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद फैयाज खां किस घराने से आते हैं? तो उस्ताद फैयाज खां जो है आगरा घराने से आते हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संगीत में कितनी श्रुतियां होती हैं? तो भारतीय संगीत में जो है बाईस श्रुतियां होती हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सप्तक कितने होते हैं? सप्तक जो होते हैं कितने होते हैं? तो सप्तक जो होते हैं सप्तक नहीं तो सप्तक जो कितने होते हैं ये तीन ही होते हैं, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झपताल में कितने विभाग होते हैं? तो झपताल जो होता है इसमें चार विभाग चार विभाग होते हैं, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जौनपुरी का संवादी स्वर क्या होता है? जौनपुरी जो होता है इसका संवादी स्वर ध होता है, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रूपक ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? तो रूपक ताल जो होता है इसमें मात्राएं जो है वो सात होती हैं, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग भैरव का गायन समय क्या है? यानी कि राग भैरव को कब गाया जाता है? तो राग भैरव जो होता है इसको प्रातःकाल में ही गाया जाता है, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग अलिया बिलावल का वादी स्वर क्या होता है? तो राग अलिया बिलावल का वादी स्वर जो होता है ये ध होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संपूर्ण जाति में कितने स्वर लगते हैं? तो संपूर्ण जाति जो होता है इसमें सात स्वर लगते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भांगड़ा नृत्य यानी कि भांगड़ा डांस जो है यह किस राज्य का है? तो भांगड़ा डांस आप सबको पता होगा, बच्चे बच्चे को पता होगा, पंजाब का है, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, स्वर लिपि पद्धति को किसने प्रचलित किया था? तो पंडित भातखंडे ने स्वर लिपि पद्धति को प्रचलित किया था, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगीत पारिजात के लेखक कौन है? तो पंडित अहोबल जो है ये संगीत पारिजात के लेखक हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राग भीम पलासी का संवादी स्वर क्या होता है? तो राग भीम पलासी जो होता है इसका संवादी स्वर जो होता है वो धैवत ये भी नहीं होता है, माध्यम ऑप्शन हो जाएगा इसका डी में से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है हमारा, औंडव जाति में कितने स्वर लगते हैं? तो औंडव जाति जो होता है इसमें पांच स्वर लगते हैं, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पंडित रविशंकर कौन सा वाद्य बजाते थे? तो पंडित रविशंकर जो थे सितार वादन करते थे, सितार बजाते थे पंडित रविशंकर, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पंडित कृष्ण राव शंकर, यहाँ पर शंकर होगा उनका पड़ जाएगा। पंडित कृष्ण राव शंकर किस घराने से हैं? तो पंडित कृष्ण राव शंकर जो है ये ग्वालियर घराने से आते हैं, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, राग देश किस ठाट के अंतर्गत आता है? राग देश जो होता है किस ठाट के अंतर्गत आता है? तो खमाज ठाट के अंतर्गत आता है, राग देश, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तानी संगीत में चल और अचल मिलाकर के कुल स्वर की संख्या कितनी होती है? तो बारह होती है। याद रखिएगा, हिंदुस्तानी संगीत जो होता है इसमें चल एवं अचल मिलाकर के कुल स्वर की जो संख्या होती है वो बारह होती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, तानसेन किस राजा के दरबारी गायक थे? तो ऊपर ही आप लोग को बता देते, सम्राट अकबर के दरबार में नवरत्नों में से एक कौन थे? तो तानसेन थे, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग भैरवी किस जाति का राग है? राग भैरवी जो होता है ये भैर भैरव का ही होता है, ऑप्शन का डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं क्योंकि ऑप्शन में है ही नहीं। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस राग में कोमल रौ प्रयुक्त होता है? किस राग में कोमल रौ प्रयुक्त होता है? तो भैरव राग में कोमल रौ प्रयुक्त होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस ताल में दस मात्राएं होती हैं? और किस ताल में दस मात्राएं होती हैं? तो झप ताल जो होता है इसमें दस मात्राएं होती हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नाद के कितने प्रकार होते हैं? तो नाद जो होता है कितने प्रकार का होता है? तो नाद जो होता है दो प्रकार का होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वरों के चढ़ते क्रम को हम लोग क्या कहते हैं? ऊपर हम लोग क्या देखे थे? स्वरों के उतरते क्रम को। ऊपर में क्वेश्चन था ना कि स्वर के उतरते क्रम को हम लोग क्या कहते हैं? तो आरोह कहते, अवरोह कहते हैं। लेकिन स्वर के चढ़ते क्रम को हम लोग क्या कहते हैं? तो स्वर के चढ़ते क्रम को हम लोग आरोह कहते हैं। याद रखिएगा, आरोह किसे कहते हैं? स्वर के चढ़ते क्रम को कहते हैं। और अवरोह किसे कहते हैं? तो स्वर के उतरते क्रम को कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, ताल कहरवा का प्रयोग किस शैली के साथ होता है? तो ताल कहरवा का जो प्रयोग है ये सुगम संगीत के साथ होता है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विकृत स्वर कितने होते हैं? विकृत स्वर की संख्या कितनी होती है? तो पाँच होती है विकृत स्वर की संख्या, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तानी संगीत में कितने ठाट हैं? हिंदुस्तानी संगीत जो है इसमें कितने ठाट हैं? तो दस ठाट होते हैं हिंदुस्तानी संगीत में, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राग देश की जाति क्या होती है? राग देश की जो जाति है औंडव संपूर्ण जाति का होता है, यानी कि ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, राग केदार किस ठाट के अंतर्गत आता है? राग केदार जो होता है ये कल्याण ठाट के अंतर्गत आता है, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, ध्रुपद में कितनी वाणियाँ होती है? ध्रुपद जो होता है इसमें चार वाणियाँ होती हैं, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भैरव राग का संवादी स्वर क्या होता है? भैरव राग जो होता है इसका संवादी स्वर जो होता है ये सा होता है, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ग्रंथ नाट्य शास्त्र के लेखक कौन है? राइटर कौन है ग्रंथ नाट्य शास्त्र के? तो इसके लेखक है भरत मुनि, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस राग में गौ और नी जो होते हैं नहीं कोमल लगते हैं और जितने भी बाकी स्वर होते हैं वो शुद्ध लगते हैं, ऐसा किस राग में होता है? तो ऐसा काफी राग में होता है। काफी राग में क्या होता है? गौ और नी जो होता है कोमल लगते हैं और जो बचे हुए स्वर होते हैं वो शुद्ध लगते हैं, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तानी संगीत में कितने ठाट हैं? हिंदुस्तानी संगीत जो होता है इसमें दस ठाट होते हैं, यानी कि ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विकृत स्वरों की कितनी संख्या होती है? विकृत स्वर जो होते हैं किस, किस कितने होते हैं? तो पांच होते हैं विकृत स्वर, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ध्रुपद में कितनी वाणियाँ होती हैं? ध्रुपद जो होता है इसमें कितनी वाणियाँ होती हैं? तो ध्रुपद में चार वाणियाँ होती है, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग यमन किस ठाट के अंतर्गत आता है? राग यमन जो है किस ठाट के अंतर्गत आता है? तो कल्याण ठाट के अंतर्गत आता है राग यमन, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग भैरव का वादी स्वर क्या होता है? तो राग भैरव का वादी स्वर जो है ये ध होता है, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ख्याल के कितने प्रकार होते हैं? ख्याल जो होता है कितने प्रकार का होता है? तो ख्याल दो प्रकार का होता है, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, श्रुतियाँ कितनी होती हैं? तो श्रुतियाँ कितनी होती हैं? तो श्रुतियाँ बाईस होती हैं, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संपूर्ण जाति में कितने स्वर लगते हैं? संपूर्ण जाति में कितने स्वर लगते हैं? तो संपूर्ण जाति में सात स्वर लगते हैं, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग यमन किस ठाट के अंतर्गत आता है? तो राग यमन जो होता है ये कल्याण ठाट के अंतर्गत आता है, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राग मलकौस की जाति क्या है? राग मलकौस जो है किस जाति का है? तो औंडव औंडव जाति का है राग मलकौस, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हारमोनिया किस वर्ग का वाद्य होता है? तो हारमोनिया जो होता है ये सुशील वर्ग का वाद्य होता है, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां कौन सा वाद्य बजाते थे? तो उस्ताद बिस्मिल्लाह खां जो थे शहनाई वादन करते थे, और ये क्वेश्चन तो फिक्स है कि आपके एग्जाम में आएगा ही।
और अगर हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है हमारा, सौ नंबर क्वेश्चन, रविन्द्रनाथ टैगोर का जन्म किस प्रदेश में हुआ था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर जो इनका जन्म हुआ था पश्चिम बंगाल में, यानी कि ऑप्शन उसका डी हो जाएगा। अगर आप लोग चाहते हैं सब जितना आप लोग बता रहे हैं सबका पीडीएफ लेने का, तो आप लोग पीडीएफ भी ले सकते हैं। देखिए आपका जो भी एग्जाम बचा होगा, जैसे music का किसी का बचा होगा, किसी का होम साइंस, किसी का सोशोलॉजी, जो भी आपका एग्जाम बचा होगा उस एग्जाम का आप लोग पीडीएफ ले सकते हैं। और पीडीएफ का जो प्राइस है वो ओनली ट्वेंटी फाइव रुपीज़। आपके एग्जाम में जो भी प्रश्न आएंगे ना उसका नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन जो आप लोग को इसी पीडीएफ से देखने को मिल जाएगा। आप लोग सोच रहे होंगे कि इस पीडीएफ को लेकर आप कर ही क्या लेंगे, बहुत कम टाइम बचा हुआ है, तो ऐसा नहीं है। आपके पास अगर कुछ घंटों का भी टाइम है ना तो आप लोग इस पीडीएफ को लेकर के और एक क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं ना, तो एक गारंटी मैं लेता हूँ कि इसके बाहर से आपको एक भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। इसका आपको एग्जाम्पल भी देते हैं, जैसे अगर अभी ज्योग्राफी का एग्जाम हो चुका है, ज्योग्राफी का भी पीडीएफ देते हैं। ज्योग्राफी में टोटल इसमें लिखा हुआ है पाँच सौ क्वेश्चन, लेकिन उस पीडीएफ में चार सौ सत्तर ही क्वेश्चन था, समझ गए ना। एग्जाम में पूछा गया था ज्योग्राफी में सत्तर क्वेश्चन, बनाना कितना था ज्योग्राफी में, तो पैंतीस ही क्वेश्चन बनाना था। हम जो इस पीडीएफ देते हैं इसमें से चौवन को क्वेश्चन आया था, जबकि बनाना कितना था, पैंतीस क्वेश्चन बनाना था। हम जो पीडीएफ देते इसको जो पढ़ के गया हुआ उसका चौवन क्वेश्चन बन गया था। उसके बाद और बताते हैं आपको, जैसे और एग्जाम हुआ था हिंदी का, हिंदी का भी रिसेंटली एग्जाम हुआ, तो हिंदी में छः सौ पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था, समझ गए। अब जैसे इसमें ग्रामर का क्वेश्चन तो दिए नहीं थे, क्योंकि ग्रामर में आप लोग जानते हैं कि क्या उसमें गेस तो कुछ होता नहीं, क्योंकि ग्रामर में कोई भी जैसे पूछा जाएगा कि दूध क्या होता है, द्रव्यवाचक संज्ञा होता है या जातिवाचक संज्ञा होता है, उसमें दूध की जगह दही कर देगा, तो ये सब तो ग्रामर तो समझने का चीज़ है, इसलिए ग्रामर का क्वेश्चन नहीं देते, सिर्फ बुक का क्वेश्चन देते। और चालीस क्वेश्चन आया था बुक से, और आपको चालीस में से जितना भी क्वेश्चन था एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं था, एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं था जो कि इसके पीडीएफ के बाहर से रहा होगा, एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं था। ये चालीस का चालीस क्वेश्चन जो था जो कि बुक से आया था हिंदी में, चालीस का चालीस क्वेश्चन जो था इसी पीडीएफ से था। और अभी एग्जाम हुआ आप लोग का इंग्लिश का, इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में क्वेश्चन हम आपको देते साढ़े चार सौ क्वेश्चन, और आपके एग्जाम में जो बुक से क्वेश्चन पूछे गए थे ये सब बुक का क्वेश्चन है, ग्रामर का क्वेश्चन नहीं दिए थे, क्योंकि ग्रामर में कोई ठीक नहीं रहता, कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। ग्रामर समझने का चीज़ है, उसमें गेस करने का कोई नहीं रहता है, इसलिए आपको बुक का क्वेश्चन आप लोग को चालीस था, बनाना चालीस था ना एग्जाम में, और चालीस में से छत्तीस को जो क्वेश्चन था, हम जो ये पीडीएफ दिए थे इंग्लिश का, छत्तीस क्वेश्चन आया था। सोचिए चार क्वेश्चन में छूट गया, नहीं तो चालीस हो जाता। छत्तीस क्वेश्चन जो था वो सिर्फ इसी पीडीएफ से था। हिंदी में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन इसी पीडीएफ से था। ज्योग्राफी में जो है चौवन क्वेश्चन इसी पीडीएफ से था, जो कि आपको बनाना सिर्फ और सिर्फ पैंतीस ही क्वेश्चन था। तो सोच सकते हैं इतना आपको मिलता है। और बताते हैं, जैसे पॉलिटिकल साइंस की बात करें तो पॉलिटिकल साइंस में सौ क्वेश्चन था, बनाना पचास था, और हम जो पीडीएफ देते हैं उससे अंठावन क्वेश्चन मिला था। इसी तरह से आपके जो भी एग्जाम होंगे ना उसमें जो भी क्वेश्चन आएगा उसका नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन फिक्स है कि इसी में से रहेगा। और music में तो खासकर music और हिंदी का तो गारंटी रहता है, जैसे हिंदी में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन इसी पीडीएफ से है, वैसे music में भी हंड्रेड परसेंट होगा कि पीडीएफ अगर ये पढ़ लेते हैं आप लोग तो इसके बाहर से एक भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। क्वेश्चन कहीं से भी आए, एक भी क्वेश्चन इसके बाहर से देखने को मिले तो फिर आप बोलिएगा, एक भी क्वेश्चन आपको इसके बाहर से देखने को मिलेगा नहीं मिलेगा ऑब्जेक्टिव में। और सब्जेक्टिव का भी आपको पीडीएफ मिलेगा, सब्जेक्टिव में आपको लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय, सब जितने भी क्वेश्चन है वो सब क्वेश्चन आपको मिलेगा, जो भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है सब आपको मिलेगा। पीडीएफ का जो प्राइस है वो ओनली ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है। इस ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में आपका अगर एक सब्जेक्ट का पीडीएफ लेना चाहते हैं या दो सब्जेक्ट का लेना चाहते हैं, जो भी आपका एग्जाम बचा हुआ एक सब्जेक्ट का बचा हो या दो सब्जेक्ट का बचा हो, तो आप लोग उन सभी सब्जेक्ट का पीडीएफ ले सकते हैं, समझ गए। किसी का अगर होम साइंस का बचा हुआ, किसी का भी सोशोलॉजी का बचा हुआ, किसी का जैसे साइकोलॉजी का बचा हुआ है, music का ही बचा हुआ, जो भी सब्जेक्ट आपका बचा हुआ उसका आप लोग पीडीएफ ले सकते हैं। और पीडीएफ का प्राइस ओनली ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है। इतना कम इसीलिए रखे ताकि हर एक बच्चा इस पीडीएफ को ले सकेगा, अफोर्ड कर सकेगा और अपने आने वाली परीक्षा की तैयारी बहुत ही कम समय और बहुत ही बढ़िया तरीके से कर सकेगा। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे जो इस पीडीएफ को ले चुके हैं, आप लोग भी चाहें तो आप लोग भी ले सकते हैं। जैसे एक और चीज़ आपको बता देते हैं यहाँ पर, जैसे music का इसमें पाँच सौ ऑब्जेक्टिव आपको मिलेगा, लघु उत्तरीय प्रश्न मिलेगा पचहत्तर, और इसके साथ साथ इसमें ऐड नहीं किया लेकिन आपको मिलेगा वाद्य यंत्र और उनके वादक से संबंधित जो भी क्वेश्चन आते हैं उससे रिलेटेड टोटल एक सौ पंद्रह क्वेश्चन का एक पीडीएफ है, वो भी उसमें फोटो के साथ है, वो भी पीडीएफ आपको मिल जाएगा। जिसमें जैसे अभी पढ़ते हैं ना कि पन्ना लाल मिश्र क्या बजाते थे, पंडित रविशंकर क्या बजाते थे, ये सब इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं, जो वाद्य यंत्र उनके वादक जो भी होते हैं इससे संबंधित जितने क्वेश्चन है सबको एक साथ ऐड कर दें, क्योंकि इसमें नाम में आप क्या होता है कंफ्यूज जाते हैं। जैसे नाम वाला जितना क्वेश्चन है सबको एक साथ पीडीएफ में कर दे तो तीन पीडीएफ आपको मिलेगा music का। अगर आप लोग इस तीन को पढ़ लेते हैं ना तो ये तो गारंटी मैं लेता हूँ कि ऑब्जेक्टिव एक भी इसके बाहर से नहीं आएगा, समझ गए ना। जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा इसी में से आएगा। और इसके साथ आपको लघुत्तरीय प्रश्न मिलेगा, ऐसे नहीं कि लघुत्तरीय नहीं मिलेगा, लघुत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो होगा वो सब आपको मिलेगा, समझ गए। तो आप लोग इस पीडीएफ को ले सकते हैं, ओनली ओनली ट्वेंटी फाइव रुपीज़ इस पीडीएफ का प्राइस है। लेना किस तरह से तो वो देखिए, ये नंबर है seven nine zero three eight two zero eight nine one. इस नंबर को जैसे आप लोग फोन पे, गूगल पे या पेटीएम में डालिएगा तो नाम आ जाएगा गौतम कुमार। उसमें आपको क्या करना है, पच्चीस रुपये डाल देना, उसका स्क्रीन शॉट लेकर के आप लोग को इसी नंबर के व्हाट्सएप पे भेज देना। और जो भी आपका दो सब्जेक्ट का एग्जाम बचा हो, तीन सब्जेक्ट का एग्जाम बचा हो या एक ही सब्जेक्ट का एग्जाम सिर्फ आपको music का लेना हो तो आप लोग अपना सब्जेक्ट बता दीजिए और इसका पीडीएफ आप लोग को मिल जाएगा, ठीक है। कॉल नहीं कीजिएगा, फिर से बोल रहे हैं आप लोग को कॉल नहीं इस नंबर पर कीजिएगा, आप लोग सिर्फ इस पर पे करके स्क्रीनशॉट इसी नंबर के व्हाट्सएप पे भेज दीजिएगा, अपना सब्जेक्ट बता दीजिएगा। उसके बाद अगर सब्जेक्ट बताने के बाद पे करने के बाद आपको नहीं मिल पीडीएफ मिली उसके बाद ना बोलिए। बहुत सारे बच्चे जो कि ऑलरेडी इस पीडीएफ को ले चुके हैं और अपने परीक्षा की तैयारी बहुत ही बढ़िया तरीके से कर रहे हैं, आप लोग भी चाहें तो आप लोग भी ले सकते हैं, समझ गए। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। और अगला क्वेश्चन हमारा दादरा ताल की खाली किस मात्रा पर होती है? तो दादरा ताल में जो खाली होता है ये चौथे मात्रा पर होता है, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, झपताल में कितने विभाग होते हैं? तो झपताल जो होता है इसमें चार विभाग होते हैं, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, रविन्द्रनाथ टैगोर का जन्म किस प्रदेश में हुआ था? तो ऊपर ही देखें रविन्द्रनाथ टैगोर का जन्म ये पश्चिम बंगाल में हुआ था, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मियाँ तानसेन किस राजा के दरबारी गायक थे? तो मियाँ तानसेन जो थे अकबर के दरबारी गायक थे, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, झपताल में कितने विभाग होते हैं? तो झपताल जो होता है इसमें चार विभाग होते हैं, यानी कि ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौताल में कितनी मात्राओं का होता है? चौताल जो होता है ये बारह मात्राओं का होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, राग देश का संवादी स्वर क्या होता है? तो राग देश का जो संवादी स्वर होता है वो होता है प, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ध्रुपद में कितनी वानियाँ होती हैं? तो ध्रुपद जो होता है इसमें चार वानियाँ होती हैं, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कहरवा ताल में कितना विभाग होता है? तो कहरवा ताल जो होता है इसमें दो विभाग होता है, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, राग यमन डैश ठाट से उत्पन्न हुआ है, यानी कि राग यमन जो किस ठाट से उत्पन्न हुआ है? तो राग यमन कल्याण ठाट से उत्पन्न हुआ है, ऑप्शन ए हो जाएगा। राग यमन कल्याण ठाट से उत्पन्न हुआ है।
अगला क्वेश्चन है, पंडित भीमसेन जोशी किस विधा से थे? यानी कि पंडित भीमसेन जोशी क्या थे? तो पंडित भीमसेन जोशी जो थे गायक थे, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विद्यापति गति किस अंचल से? तो विद्यापति जो है बिहार के मिथिला क्षेत्र से, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। विद्यापति गति जो है मिथिला क्षेत्र से। लेकिन अगर आपके ऑप्शन में मिथिला नहीं दिया होगा तो आप लोग ऑप्शन में सिर्फ अगर बिहार दिया होगा तो आप लोग सिर्फ बिहार लगाइएगा, लेकिन मिथिला दिया होगा तो आप लोग पहले मिथिला लगाएंगे, ठीक है। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगीत में मूल स्वर कितने होते हैं? तो संगीत में मूल स्वर जो होते हैं ये कितना होता है? तो सात होता है, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, राग यमन मूल स्वर कितने होते हैं? राग यमन में मूल स्वर कितना होता है? तो राग यमन में यहाँ पर क्वेश्चन गलत दे दिया है, क्वेश्चन होना चाहिए था राग यमन किस राग से उत्पन्न राग, ये क्वेश्चन गलत है, समझ गए। मूल स्वर नहीं होगा, यहाँ पर होगा राग यमन किस ठाट से उत्पन्न राग है, तो कल्याण ठाट से होगा, इसका ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर मूल स्वर नहीं, किस ठाट से उत्पन्न राग होना चाहिए था, ठीक है, क्वेश्चन ये गलत है। अगला क्वेश्चन है हमारा, ठाट कितने प्रकार के होते हैं? तो ठाट जो होता है कितने प्रकार का होता है? ठाट दस प्रकार का होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस राग में दोनों मौ का प्रयोग होता है? कौन से राग में? केदार राग में दोनों मौ का प्रयोग होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस राग में रे एवं घ जो होते हैं वो कोमल लगते हैं? किस राग में रे एवं घ जो होता है कोमल लगता है? तो भैरव राग में रे एवं घ जो होता है कोमल लगता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, धमार ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? तो धमार ताल जो होता है इसमें चौदह मात्राएं होती हैं, कितना होता है? तो धमार ताल में चौदह मात्राएं होती है, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, छोटा स्वर समुदाय जिसे कि राग की पहचान होती है वो क्या कहलाता है? तो छोटा स्वर समुदाय जिसे कि राग की पहचान होती है वो पकड़ कहलाता है। ये आपसे एग्जाम में सब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, ये पकड़ किसे कहते हैं? तो छोटा स्वर समुदाय जिससे कि राग की पहचान की जा सके वही कहलाता है पकड़। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत में विकृत स्वरों की संख्या कितनी होती है? तो हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत में विकृत स्वरों की संख्या ये पाँच होती है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग भैरव किस जाति का राग है? तो राग भैरव जो है ये संपूर्ण संपूर्ण जाति का राग है, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग केदार किस ठाट का राग है? तो राग केदार जो है कल्याण ठाट का राग है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रूपक ताल में कितने विभाग होते हैं? तो रूपक ताल जो होता है इसमें तीन विभाग होते हैं, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक ताल में कितनी तालियां होती हैं? तो एक ताल जो होता है इसमें चार तालियां होती हैं, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गंधर्व महाविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर ने गंधर्व महाविद्यालय की स्थापना की थी, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद फैयाज का किस घराने के गायक हुए? तो उस्ताद फैयाज खां जो है आगरा घराने के गायक हुए, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा, जितना क्वेश्चन करवा रहे हैं सभी क्वेश्चन आपके आने वाले परीक्षा के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, राग मलकौस में कौन दो स्वर नहीं लगते हैं? तो राग मलकौस में जो है ऋषभ एवं पंचम जो होते हैं ये दो स्वर नहीं लगते हैं, याद रखिएगा। राग मलकौस में ऋषभ एवं पंचम जो होते हैं नहीं लगते हैं, गंधार एवं निषाद, गंधार एवं धैवत और मध्यम एवं पंचम जो होते हैं राग मलकौस में लगते हैं, लेकिन ऋषभ और पंचम ये दो स्वर ऐसे होते हैं जो कि राग मलकौस में नहीं लगते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्वरों के उतरते क्रम को हम लोग क्या कहते हैं? ऊपर देखते हैं स्वर के चढ़ते क्रम, यहाँ पर स्वर का उतरते क्रम तो उसको अवरोह कहते हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, असावरी ठाट के अंतर्गत कौन सा राग आता है? तो जौनपुरी राग आता है असावरी ठाट के अंतर्गत, यानी कि ऑप्शन इसका ए हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, राग में नहीं लगने वाले स्वर को क्या कहते हैं? तो राग में नहीं लगने वाले स्वर को हम लोग वर्जित स्वर कहते हैं, जो कि राग में लगेगा नहीं उसे क्या कहेंगे? वर्जित कहेंगे। अगला क्वेश्चन है, राग यमन डैश ठाट से उत्पन्न हुआ है, यानी कि राग यमन किस ठाट से उत्पन्न हुआ है? तो राग यमन जो है ये कल्याण ठाट से उत्पन्न हुआ है, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वर स्वर के उतरते क्रम को, तो तभी देखें स्वर के उतरते क्रम को अवरोह कहते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शांडव जाति में कितने स्वर लगते हैं? तो शांडव जाति जो होता है इसमें छह स्वर लगते हैं, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद करीम खां किस घराने से आते हैं? तो उस्ताद करीम खां जो है किराना घराने से आते हैं, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित रागों में से किसमें किसमें दोनों मध्यम में लगते हैं? तो किस राग में दोनों मध्यम में लगते हैं? तो केदार राग में दोनों जो होते हैं वो मध्यम में लगते हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस्ताद जाकिर हुसैन कौन सा वाद्य बजाते थे? उस्ताद जाकिर हुसैन जो थे ये तबला वादन करते थे, तबला बजाते थे, उस्ताद जाकिर हुसैन, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग यमन का वादी स्वर क्या होता है? तो राग यमन का वादी स्वर जो होता है ये गौ होता है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सप्तक कितने प्रकार के होते हैं? तो सप्तक जो होता है ये तीन प्रकार का होता है, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? तो एक ताल जो होता है इसमें बारह मात्राएं होती हैं, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संगीत में मुख्यतः कितनी पद्धतियां पाई जाती है? तो संगीत में मुख्यतः दो पद्धतियां पाई जाती है, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नियम अनुसार स्वरों के चलन को क्या कहा जाता है? तो नियम अनुसार स्वर का जो चलन होता है उसे अलंकार कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सा ए प कहलाते हैं। तो सा ए प जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं? सा ए प जो होते हैं वो अंचल कहलाते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस राग में त्रिव का, निम्न में से यानी चार ऑप्शन में से किस राग में त्रिव में म का प्रयोग होता है? किस राग में त्रिव में म का प्रयोग होता है? तो यमन राग में, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग भूपाली किस ठाट का राग है? तो राग भूपाली जो होता है एक कल्याण ठाट का राग होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तानी संगीत पद्धति में कितने ठाट होते हैं? तो हिंदुस्तानी हिंदुस्तानी संगीत पद्धति जो होता है इसमें दस ठाट होते हैं, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पंडित रविशंकर किस वाद्य यंत्र के लिए प्रसिद्ध थे? तो पंडित रविशंकर जो थे सितार वादन के लिए प्रसिद्ध थे, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग देश का वादी स्वर क्या है? तो राग देश का जो वादी स्वर होता है वो होता है रे, यानी कि ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। राग देश का वादी स्वर तो रे होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, पंचम स्वर किसे कहते हैं? तो पंचम स्वर जो होता है ये प, प को कहते हैं, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सहनाई के लिए विश्वविख्यात कौन थे? सहनाई के लिए विश्व भर में यानी कि वर्ल्ड भर में फेमस कौन थे? तो बिस्मिल्लाह खान थे। ये आंसर तो ये क्वेश्चन तो आपको हमेशा याद रहना ही चाहिए, पूछेगा ही तो पूछेगा। अगला क्वेश्चन है, राग में लगने वाले मुख्य स्वर कहलाता है। राग में लगने वाला मुख्य स्वर जो होता है वो क्या कहलाता है? तो वादी स्वर कहलाता है। राग में लगने वाला मुख्य स्वर यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। वादी स्वर किसे कहते हैं और संवादी स्वर किसे कहते हैं, ये सब आपसे पूछा जा सकता है और ये सब आप लोग को ऑलरेडी सब्जेक्टिव क्वेश्चन में करवा रखे हैं। अगला क्वेश्चन है, पंडित पन्नालाल घोष कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो पंडित पन्नालाल घोष जो थे बांसुरी वादन करते थे, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ताल लिपि में एक्स चिन्ह से क्या सूचित किया जाता है? तो ताल लिपि में एक्स चिन्ह से जो है सम को सूचित किया जाता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भरत मुनि की रचना है, कौन सी रचना जो है, चार ऑप्शन आपको बताएं, भरत मुनि के द्वारा है, नाट्यशास्त्र जो लिखा गया था भरत मुनि के द्वारा, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पंडित रामचतुर मलिक किस विधा से थे? तो पंडित राम चतुर मलिक जो थे गायक थे, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगीत पारिजात के लेखक कौन है? तो संगीत पारिजात के जो संगीत पारिजात के जो लेखक है वह पंडित अहोबल, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस ताल में दस मात्राएं होती हैं? तो झप ताल जो होता है इसमें दस मात्राएं होती हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चार ताल में कितनी तालियां होती हैं? तो चार ताल जो होता है इसमें चार ही तालियां होती हैं, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग केदार किस ठाट से उत्पन्न हुआ है? तो राग केदार जो है कल्याण ठाट से उत्पन्न हुआ है, यानी कि ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताल में दो चिन्ह का क्या मतलब होता है? ताल में दो चिन्ह का मतलब होता है दूसरी ताली, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक सप्तक में कितने स्वर होते हैं? तो एक सप्तक जो होता है इसमें सात स्वर होते हैं, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जिस राग में आर जिस राग के आरोह में पांच स्वर लगते हैं वो कौन सा होता है स्वर होता है, उसमें वो हो जाता है, इसका हो जाएगा अर्णव, ऑप्शन ए हो जाएगा। जिस राग के आरोह में पांच स्वर लगते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? उसे अर्णव कहा जाता है, ऑप्शन उसका ए हो जाएगा, अर्णव राग कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, नीरे गाड़े नीरे सा किस राग का पकड़ है? नीरे गाड़े नीरे सा ये जो है यमन राग का पकड़ होगा, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, तीन ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? तीन ताल जो होता है इसमें कितनी मात्राएं होती हैं? तो तीन ताल में सोलह मात्राएं होती हैं, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वरों के ऊपर स्वरों के ऊपर से नीचे उतरते क्रम को क्या कहते हैं? स्वरों के ऊपर से नीचे उतरते क्रम को हम लोग अवरोह कहते हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दादरा में कितने विभाग होते हैं? दादरा ताल जो होता है इसमें कितने विभाग होते हैं? तो दो विभाग होते हैं दादरा ताल में, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग भैरव का गायन समय क्या है? यानी कि राग भैरव को कब गाया जाता है? तो प्रातः काल में राग भैरव का गायन समय, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग देश किस ठाट का राग है? तो राग देश जो है खमाज ठाट का राग है, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जाति कितनी होती है? जाति जो होती है कितनी होती है? तो तीन जाति होती है, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, ध्रुपद गायन में किस तालवाद का प्रयोग होता है? तो ध्रुपद गायन जो होता है इसमें प्रयोग किया जाता है पखावज तालवाद का, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। ध्रुपद गायन में किस तालवाद का प्रयोग किया जाता है? तो पखावज का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित रागों में से किसमें दोनों निषाद में लगते हैं? किस राग में दोनों निषाद में लगते हैं? तो देश राग में दोनों निषाद में लगते हैं, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक सप्तक में कितनी श्रुतियां होती हैं? तो एक सप्तक में जो है बाईस श्रुतियां होती हैं, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, किस ताल में छह मात्राएं होती हैं? कौन से ताल में छह मात्राएं होती हैं? तो दादरा ताल में छह मात्राएं होती हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, झप ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? तो झप ताल जो होता है इसमें दस मात्राएं होती हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राग केदार का वादी स्वर क्या होता है? तो राग केदार जो होता है इसका वादी स्वर म होता है, यानी कि ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के भारत नहीं सॉरी भारत की मुख्य संगीत पद्धतियाँ कितनी होती हैं? और मुझे लगा था भरत मुनि वाला, तो भरत मुनि के द्वारा जो ग्रंथ है उसका नाम है नाट्यशास्त्र, इसको भी याद रखिएगा। तो क्वेश्चन है ये हमारा हमारा क्वेश्चन है कि भारत की मुख्य संगीत पद्धतियाँ कितनी है? तो भारत में मुख्य संगीत पद्धतियाँ जो है ये दो होती हैं, यानी कि ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग बिहाग का संवादी स्वर क्या होता है? तो राग बिहाग का संवादी स्वर जो है नी होता है, यानी कि ऑप्शन इसका ए हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, भोपाली डैश प्रकार का राग है, तो भोपाली किस प्रकार राग है? तो औंडव, भोपाली जो औंडव प्रकार का राग है, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अभिनव राग मंजरी के लेखक कौन है? तो अभिनव राग मंजरी के जो लेखक है, राइटर है, वो कौन है? तो पंडित भातखंडे, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कहरवा ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? तो कहरवा ताल जो होता है इसमें आठ मात्राएं होती हैं, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं और अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से चार जो ऑप्शन दिया इसमें से किस ताल में सात मात्राएं होती हैं? तो सात मात्राएं जो है रूपक ताल में होती है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, धमार गायकी में किस ताल का प्रयोग किया जाता है? तो धमार गायकी जो होता है इसमें धमार ताल का प्रयोग किया जाता है, किसका? तो धमार गायकी में धमार ताल का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग भैरव में कोमल स्वर प्रयुक्त होते हैं। तो राग भैरव में जो कोमल स्वर प्रयुक्त होते हैं वो किसमें होते हैं? रे धौ में प्रयुक्त होते हैं। राग भैरव में कोमल स्वर, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चार ताल में कितनी खाली होती है? तो चार ताल जो होता है इसमें दो ही खाली होती है, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग केदार का ठाट क्या है? राग केदार किस ठाट का राग है? तो राग केदार कल्याण ठाट का राग है, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, राग भैरव का संवादी स्वर क्या होता है? तो राग भैरव का संवादी स्वर र होता है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, राग देश का वादी स्वर क्या होता है? तो राग देश का जो वादी स्वर है वो रे होता है, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, स्वरों के उतरते क्रम को क्या कहते हैं? तो अवरोह कहते हैं स्वरों के उतरते क्रम को, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तानी संगीत में कितने ठाट होते हैं? हिंदुस्तानी संगीत जो होता है इसमें टोटल दस ठाट होते हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद अब्दुल करीम खान किस घराने से आते हैं? तो किराना घराने से आते हैं उस्ताद अब्दुल करीम खान, ऑप्शन ए हो जाएगा। धमार गायकी में किस ताल का प्रयोग किया जाता है? तो धमार ताल गायकी जो होता है इसमें धमार ताल का ही प्रयोग किया जाता है, याद रखिएगा। जैसे राग भैरव में तो जैसे राग भैरव में भैरव का ही प्रयोग किया जाता है, वैसे धमार गायकी में भी धमार का प्रयोग ही किया जाता है, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, कहरवा ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? तो कहरवा ताल जो होता है इसमें कितनी मात्राएं होती हैं? तो ऑप्शन बी हो जाएगा, आठ मात्राएं होती हैं कहरवा ताल में। अगला क्वेश्चन हमारा, एक ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? तो एक ताल जो होता है इसमें मात्रा बारह होती है, यानी कि ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, राग भैरव का वादी स्वर क्या होता है? तो राग भैरव का वादी स्वर ध होता है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संगीत में वर्ण कितने होते हैं? संगीत में वर्ण जो होते हैं वो होते हैं कितने? तो चार होते हैं, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद बड़े गुलाम अली खां किस विधा के गायक थे? तो उस्ताद बड़े गुलाम अली खां जो थे ये ख्याल एवं ठुमरी विधा के गायक थे, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तान के कितने प्रकार होते हैं? तो तान जो होता है ये दो प्रकार का होता है, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, राग देश किस ठाट का राग है? तो राग देश जो होता है ये खमाज ठाट का राग होता है, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, राग हमीर किस ठाट के अंतर्गत आता है? तो राग हमीर जो होता है ये कल्याण ठाट के अंतर्गत आता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। और सेकंड लास्ट क्वेश्चन है हमारा, ख्याल गायन में किस प्रकार के तालवाद का प्रयोग किया जाता है? तो ख्याल गायन जो होता है इसमें प्रयोग किया किसका किया जाता है? तो तबला का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है हमारा, ताल लिपि में चिन्ह ओ किसे क्या सूचित किया जाता है? तो ताल लिपि में चिन्ह ओ जो होता है इसे खाली को सूचित किया जाता है, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। इसी के साथ वीडियो पे कंप्लीट करते हैं। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें कि करेंगे जो music का लघु उत्तरीय प्रश्न होगा, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होगा, और वही सब प्रश्न को करेंगे जो कि आपके आने वाले परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है। अगर आप लोग किसी भी बोर्ड के बच्चे होंगे, biharboard के हो, यूपी बोर्ड के हो, झारखंड बोर्ड के हो, राजस्थान बोर्ड के हो, या किसी भी बोर्ड के हो, भारत के किसी भी बोर्ड के बच्चे हो, सबका सिलेबस जो है सेम ही और सबके लिए वीडियो जो है इंपॉर्टेंट है, और सभी के लिए क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट था, समझ गए ना। और अगर आप लोग बताई थी पीडीएफ लेना चाहिए तो आप लोग पीडीएफ भी ले सकते हैं। आपका जो भी सब्जेक्ट का एग्जाम बचा हो उस सब्जेक्ट का आप लोग मैसेज कर दीजिएगा और इसका पीडीएफ आप लोग लेकर के बहुत ही कम समय में और बहुत ही बढ़िया तरीके से एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। आपके परीक्षा में जो भी प्रश्न आएगा उस क्वेश्चन का नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन जो है इसी पीडीएफ से आपको देखने को मिल जाएगा। नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन, जबकि आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा सत्तर, बनाना है आपको सिर्फ और सिर्फ पैंतीस ही क्वेश्चन, और इस सत्तर में से मैं गारंटी लेता हूँ पैंसठ प्लस क्वेश्चन जो रहेगा वो इसी पीडीएफ से रहेगा। सिर्फ बशर्ते यही है कि आप लोग इस पीडीएफ को अच्छे तरीके से पढ़ ले, अच्छे तरीके से इसको रट के जाए, समझ गए ना। तो आशा करता हूँ आप लोग वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ।